Hello everyone, welcome to the Excel series. आज हम बात करेंगे कि एक्सेल में अगर कभी कुछ टाइप करते हुए हम स्मॉल लेटर्स में टाइप कर दें और बाद में हमें याद है कि यार ये तो कैपिटल लेटर्स में टाइप करना चाहिए था या हर वर्ड का फर्स्ट लेटर कैपिटल होना चाहिए था। देखिए, इसके लिए माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में तो एक ऑप्शन मौजूद है चेंज केस का, कि कुछ भी अगर आपका टेक्स्ट है आप उसको सेलेक्ट करके डायरेक्टली उसका चेंज केस अगर स्मॉल लेटर्स में लिखा है डायरेक्टली कैपिटल में चेंज कर सकते हैं, और अगर कैपिटल में लिखा है और अगर हर वर्ड का फर्स्ट लेटर कैपिटल चाहिए तो कैपिटलाइज ईच वर्ड किया जा सकता है। लेकिन अगर एक्सेल में बात करें तो एक्सेल में चेंज केस का ऑप्शन नहीं है, लेकिन स्टिल फिर भी हम ये काम कर सकते हैं, एक फंक्शन के अकॉर्डिंगली हम ये काम कर सकते हैं। और एक्सेल में ऐसे फंक्शंस का नाम दिया जाता है टेक्स्ट फंक्शंस का। जैसे ये अगर हमारे पास ये एक से दस तक सीरियल नंबर्स हैं और इसमें अगर हम पूरी दुनिया की जो टॉप टेन सुपर लीग हैं, क्रिकेट सुपर लीग, उनके अगर हम यहाँ पे सारे नेम अगर स्मॉल लेटर्स में टाइप कर दें और ये पूरा टाइप करने के बाद हम सोचें कि ये तो कैपिटल लेटर्स में हमें लिखना चाहिए था, या आपका ये जो भी हमारी टाइपिंग हो रही है इसमें तो हर वर्ड आपका कैपिटल आना चाहिए था, हर वर्ड का स्टार्टिंग आपका लेटर कैपिटल होना चाहिए था। ये पूरा काम करने के बाद याद आया कि इंडियन सुपर लीग में आपका आई कैपिटल होना चाहिए था, प्रीमियर वर्ड में पी कैपिटल होना चाहिए था, लीग में एल कैपिटल होना चाहिए था। तो अब सबसे पहले तो आपने घबराना नहीं है और दूसरा काम आपने इसको डिलीट करके दोबारा से टाइप नहीं करना, क्योंकि हम ये जो स्मॉल लेटर्स में लिखा हुआ है इसको डायरेक्टली एक फंक्शन के थ्रू, एक फार्मूला के थ्रू हम इसको कैपिटल लेटर में पूरे को अपर केस में चेंज कर सकते हैं, या हर वर्ड का फर्स्ट लेटर कैपिटल करना हो तो हम कर सकते हैं। कैसे, जरा सीखें। सेकंड कॉलम है हमारे पास यहाँ पे लोअर केस के बाद next one is capitalise each word. यहाँ पे इंडियन का आई, प्रीमियर का पी और लीग का एल कैपिटल करने के लिए हमारे पास एक सिंपल सा फंक्शन है, फॉर्मूला है, is equal P R O P E R bracket start, proper लिखने के बाद ब्रैकेट स्टार्ट की और उस सेल में आपने क्लिक कर दिया जिसमें आपका टेक्स्ट लिखा हुआ है। आपने उसको सेलेक्ट करने के बाद ब्रैकेट क्लोज किया एंड एंटर की प्रेस कर दी। आप देख सकते हैं यहां पे कि हर वर्ड का फर्स्ट लेटर आपका कैपिटल हो गया। अब आपने यही सेम फार्मूला सब सीरीज पे अप्लाई करना है जो इसके नीचे बाकी नाम लिखे हुए हैं। तो सिंपली इसके इस सेल के कॉर्नर से आप ड्रैग डाउन करते जाएं और लास्ट सेल तक आप इसको ड्रैग करें तो ऑटोमेटिकली जितने भी आपके नाम स्मॉल लेटर्स में थे उनका फर्स्ट लेटर कैपिटल हो गया, यानी कि कैपिटलाइज ईच वर्ड अप्लाई हो गया।
अब अगर रिक्वायरमेंट चेंज होती है, वी वांट के हर वर्ड का फर्स्ट लेटर कैपिटल ना हो, बल्कि जो भी हम टेक्स्ट सेलेक्ट करें वो पूरे का पूरा कैपिटल लेटर्स में आ जाए, तो उसके लिए हमारे पास एक्सेल में एक फंक्शन है दैट इज अपर केस। ये कैसे अप्लाई होता है जरा सीखें। इज इक्वल का sign U double P E R upper bracket start. Again आप किस टेक्स्ट को अपर केस में लाना चाहते हैं, ब्रैकेट स्टार्ट के बाद आप उस टेक्स्ट वाले सेल पे क्लिक करेंगे, ब्रैकेट क्लोज करेंगे, एक दफा इंटर की प्रेस की, आप देख सकते हैं कि इंडियन प्रीमियर लीग ये पूरा कैपिटल लेटर्स में आ गया। आप इसको भी यहां से कॉर्नर से ड्रैग डाउन करके यहां तक लाएंगे तो ये जितना भी सेल्स में लिखा हुआ है ये सब कैपिटल लेटर्स में कन्वर्ट हो गया। नेक्स्ट थिंग कि इसी तरीके से अगर आप चाहें तो अगर कुछ कैपिटल लेटर्स में लिखा हुआ है तो आप उसको भी स्मॉल में ला सकते हैं। उसके लिए सिंपल आप फंक्शन यूज करेंगे लोअर केस का। जैसे हमने यहाँ पे इज इक्वल के बाद प्रॉपर लिखा था या इज इक्वल के बाद हमने अपर लिखा था, इसी तरीके से आप इज इक्वल के बाद L O W E R lower type करेंगे, ब्रैकेट स्टार्ट करने के बाद वो स्पेसिफिक सेल सेलेक्ट करेंगे, ब्रैकेट क्लोज करेंगे, तो आपका ऑटोमेटिकली जो अपर लेटर्स में लिखा हुआ या कैपिटलाइज ईच वर्ड का वो ऑटोमेटिकली कन्वर्ट हो जाएगा लोअर केस में। सो वर्ड में ये ऑप्शन मौजूद है, डायरेक्टली ये काम कर सकते हैं, लेकिन अगर एक्सेल की बात करें तो उसमें आपको इस फंक्शन के बगैर आप अपने चेंज केस का ऑप्शन यूज नहीं कर सकते। आ, अच्छा, इसमें एक और चीज़, हम नेक्स्ट वीडियो में ये चीज़ सीखेंगे कि जैसे हमने यहाँ पे कैपिटलाइज ईच वर्ड तो कर दिया, अब हमने या अपर केस में कन्वर्ट कर दिया, फिर अगर इनमें से ये सारे नाम या कोई भी इनमें से अगर मैं सेलेक्ट करके डिलीट करूं तो इनके जो रिजल्ट्स वाले सेल हैं वो भी ऑटोमेटिकली डिलीट हो रहे हैं। इसका रीजन क्या है? इसका रीजन ये कि यहाँ पे जो वैल्यूज आई हैं, जो मैंने सेलेक्ट किया एरिया, यहाँ पे जो वैल्यूज आई हैं these are based on these cells, कि इनको हमने यहाँ से लिंक किया था फॉर्मूला में, इन सेल्स को हमने यूज किया था। तो जैसे ही सेल्स का डाटा मैं डिलीट कर रहा हूं तो ऑटोमेटिकली हमारे आंसर्स भी डिलीट हो रहे हैं। तो हम नेक्स्ट वीडियो में ये चीज सीखेंगे कि हमने इस लोअर केस को अपर या प्रॉपर में कन्वर्ट तो कर दिया, लेकिन उसके बाद वो मेन डेटा अगर डिलीट करें लोअर केस वाला, तो जो फॉर्मूला कन्वर्ट हो गया था वो भी हमारे पास से डिलीट हो रहा है। तो इंशाल्लाह हम सीखेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Take care and bye.